आज की इस कॉन्फरेंस में उपस्तित मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी श्री नरेंदर तोमर जी, मंसुक मांडविया जी, प्यूश गोयल जी, कैलाश चोदरी जी, विदेशों से आये हुए, कुछ मंत्रीगण, गोयाना, मालदिवुश, मोरिशेस, श्री लंका, सुडान, सुरिनाम, और गांबिया के सभी मान्य मंत्रीगण, दुनिया के विविन हिस्सों से, कृष्टी, पोशन, और स्वास्त के एक शेत्र में काम करने वाले, वैज्ञानिक और एक्सपर्ट्स, विविन एप्पियोस, और स्टार्ट अप्स के युवां साथ ही, देश के कौने कौने से जुड़े, लाखों किसान, अन्य महानुभाव, देवि और सजनों, आप सभी को, ग्लोबल मिलेट कॉन्फरंस के आयोजन के लिए, हार दिक शुब कामना है, इस तरह के आयोजन, न केवल ग्लोबल गुड के लिए जरूरी है, बलकी, ग्लोबल गुड में, भारत की बड़ती जिम्मेदारी का भी प्रतीक है, साथियों, आप भी जानते हैं, कि भारत के प्रस्ताव और प्रयासों के बाद ही, स्वयुक्त राष्ट ने 2023 को इंटरनेशनल मिलेटियर गोशित किया है, जब हम इसी किसी संकर्पों आगे बढ़ाते हैं, तो उसे सिद्धी तक पहुँचाने की जिम्मेदारी भी उतनी ही एहम होती है, मुझे खुशी है कि आज बिश्व जब इंटरनेशनल मिलेटियर मना रहा है, तो भारत इस अभ्यान की अगवाई कर रहा है, ग्लोबल मिलेट्स कांफरेंस इसी दिशा का एक महत्वपों कतम है, इसमें मिलेट्स की खेती, उससे जुड़ी अर्थववस्ता, हेल्थ पर उसके प्रभाव, किसानों की आए, ऐसे अनेक विशवों पर सभी विद्वान और अनुभवी लोग विचार विमर्ष करने वाले हैं, इसमें गराम पंचायते, क्रिशी केंद्र, स्कूल, कॉलेज और अग्रिकल्चर युनिवर्सिटीज भी हमारे साथ शामिल है, इंडियन एमबिजिच से लेकर कई देश भी आज हमारे साथ जुड़े हैं, भारत के 75 लाग से जादा किसान आज वर्चुली हमारे साथ इस समारम में मौजूद है, ये भी इसके महत्मय को दर्साता है, मैं एक बार फिर आप सभी का रजय से स्वागत करता हूँ, अभिनन्दन करता हूँ, अभी यहाँ मिलेट पर समारक डाग टिकट और सिक्के का भी विमोचन किया गया है, यहाँ भूक अप मिलेट स्टांडर्स को भी लॉंच किया गया है, और इसके साथ ही, ICAR के इंडियन इस्टुटर अप मिलेट्स रिसर्च को, ग्लोबल सेंटर अप एक्सेलन्स गोशित किया गया है, और यहाँ मंच पर आने से पहले, मैं एक्जिबिशन देखने गया था, मैं आप सबसे भी, और जो लोग इन दिनों दिल्ली में हो या दिल्ली आने वाले हो, उनसे भी आगरा करूँगा, कि एक ही जगा पर मिलेट्स की पूरी दुनिया को समझना, उसकी उप्योगीता को समझना, परियावरान के लिए, प्रकृति के लिए, स्वास्त के लिए, किसानों के आए के लिए, सभी पहलों को समझने के लिए, यह एक्जिबिशन देखना, मैं आप सब को आगरह करूँगा, जुरूर देखे, हमारे युवा साथी, किस प्रकार से नए-ने स्टार्ट अफ लेकर के इस फिल्ड में आये हैं, यह भी अपने आप में प्रभावित करने वाला है, इस सभी भारत के कमिट्मेंट, भारत की प्रतिवद्वता को प्रदर्शित करते हैं, फ्रेंट्स, ग्लोबल मिलेट्स कांफरंस से जुड़े, विदेशी अतित्यों को, लाखों किसानों के सामने, मैं आज एक जानकारी भी दोहनाना चाहता हूँ, मिलेट्स की ग्लोबल ब्रांडिंग, कॉमन ब्रांडिंग को देखते हुए, भारत में मिलेट्स या मोटे अनाज को, अब स्री अन्न की पहचान दी गई है, श्री अन्न केवल खेती या खाने तक सिमित नहीं है, जो लोग भारत की परंपराओं से परिचीज है, वो ये भी जानते हैं, कि हमारे यहां किसी के आगे श्री ऐसे ही नहीं जुर्दा है, जहां स्री होती है, वहां सम्रुद्दी भी होती है, और समग्रता भी होती है, स्री अन्न भी भारत में समग्र विकास का एक माध्यम बन रहा है, इसमें गाउं भी जुड़ा है, गरीद भी जुड़ा है, स्री अन्न यानी देश के छोटे किसानों की सम्रुद्दी का द्वार, स्री अन्न यानी देश के करोणों लोगों के पोशन का करणधार, स्री अन्न यानी देश के आदिवाची समाज का सतकार, स्री अन्न यानी कम पानी में ज़्यादा फसल की पैदावर, स्री अन्न यानी केमिकल मुक्द खेती का बड़ा आधार, स्री अन्य यानी क्लाइमेट चेंज की चुनवती से निपटने में मददगार साथियों हमने स्री अन्य को ग्लोबल मूवमेंट बनाने के लिए लगातार काम किया है 2018 में हमने मिलेट्स को न्यूट्रिस सीर्ल्स के तौर पर गोशित किया था इस दिशा में किसानों को जागरुत करने से लेकर बाजार में इंट्रेस्ट प्रदा करने तक हार स्कर पर काम किया गया हमारे यहां बारा तेरा राज्यों में प्रमुक्ता से मिलेट्स की खेती होती है लेकिन इन में गरेलु खपर प्रती व्यक्ती प्रती मां दो तीन किलो से जादा नहीं थी आज ये बढ़कर चौदा किलो प्रती मां हो गई है यहने दो तीन किलो से बढ़कर के चौदा किलो मिलेट्स फुड प्रोडक्सी विक्री भी करीब तीस प्रतीशत बढ़ी है अब जगर जगर मिलेट्स कैफे नजर आने लगे हैं मिलेट्स से जूड़ी रेसिपीज के सोशल मीडिया चैनल्स बन रहे हैं देश के उननिस जिलो में मिलेट्स को वन डिस्टिक वन प्रोडक्स कीम के तहद भी सिलेक किया गया है साथियों हम जानते हैं कि स्री अन्न उगाने वाले ज़्यादातर किसान छोटे किसान है मार्जिनल फार्मर्स है और कुछ लोग ये जानकर जरूर चौंक जाएंगे कि भारत में मिलेट्स की पैदावर से करीब करीब ढाई करोड छोटे किसान सीधे जुड़े हुए हैं इन में से जादातर के पास बहुत कम जमीन है और उन्हें जलवायू परिवर्तन की चुनोत्यों का भी सबसे ज़्यादा सामना करना पड़ता है भारत का मिलेट्स मिशन स्री अन्न के लिए शुरूर वाई अभ्यान देश के धाई करोड किसानों के लिए बरदान साबित होने जा रहा है आजादी के बाद पहली बाद मिलेट्स पैदा करने वाले धाई करोड छोटे किसानों की किसी सरकार ने इतनी बड़ी मात्रा में सुद ली है जब मिलेट्स स्री अन्न का मार्केट बढ़ेगा तो इन धाई करोड छोटे किसानों की आए बढ़ेगी इससे ग्रामेर अर्थववस्था को भी बहुत लाब मिलेगा प्रोसेस और पैकेज फूड आइटम्स के जरिये मिलेट्स अप स्टोर्स और मार्केट तक पहुँच रहा है पिछले कुछ वर्सों में ही देश में स्री अन्न पर काम करने वाले पान सो से ज़्यादा स्टार्टर भी बने हैं बड़ी संक्या में एप्योज इस दिशा में आगे आ रहे हैं स्वयम सहायता समूओं के जरिये महिलाएं भी मिलेट्स के उत्पाद बना रही है गाउं से निकल कर ये प्रोड़क्स मॉल और सूपर मार्केट तक पहुँच रहे हैं यानि देश में एक पूरी सप्लाइच चेन विक्सित हो रही है इससे युवाओं को रोजगार भी मिल रहा है और छोटे किसानों के भी बहुत बड़ी मदद हो रही है साथियो भारत इस समय जी ट्वेंटी का प्रसिडेंट भी है भारत का मोटो है वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर पूरे विश्व को एक परिवार मानने की ये भावना इंट्रनेशनल मिलेटियर में भी जलकती है विश्व के प्रती कर्तव्य भावना और मानवता की सेवा का संकल्प सदेव भारत के मन में रहा है आप देखिए जब हम योग को लेकर आगे बढ़े तो हमने ये भी सुनिसित किया कि अंतर राष्टिय योग दिवस के जरिये पूरे विश्व को उसका लाब मिले मुझे खुशी है कि आज दुनिया के सो से ज़्यादा देशों में योग को अधिकृत रूप से बढ़ावा मिल रहा है आज दुनिया के तीस से ज़्यादा देश आयुर्वेद को भी मानेता दे चुके हैं इंटरनेस्टर सोलर अलाइंस के रूप में आज भारत का ये प्रयाव सस्ट्रेनबल प्लेनेट के लिए एक प्रभावी मंच का काम कर रहा है और ये भी भारत के लिए खुशी की बात है कि आईसा से भी सो से ज़्यादा देश जुड़ चुके हैं आज चाएं लाइप मिशन की अगवाई हो क्लाइमेट चेंज से जुड़े लक्षों को समय से पहले हासिल करना हो हम अपनी विरासत से प्रेणा लेते हैं समाज में बड़लाव को शुरू करते हैं और उसे विश्व कल्यान की भावना तक ले कर जाते हैं और यही आज भारत के मिलेट मूवमेंट में भी दिख रहा है स्री अन सदियों से भारत में जीवन शैली का हिस्सा रहा है अलग-अलग खेत्रों में जवार, बाजरा, रागी, सामा, कांगनी, चीना, कॉंदो, कुठकी, कुट्टू जैसे कितने ही स्री अन भारत में प्रचलन में है हम स्री अन से जुड़ी अपनी क्रशी प्रधतियों को अपने अनुभवों को विश्व के साथ साजा करना चाहते हैं हम विश्व के पास जो नया है, दूसरे देशों के पास विशेस्ताएं हैं, उसे भी सिखना चाहते हैं सिखने का भी हमारा इरादा है इसलिए जिन मित्र देशों के अग्रिकल्चर मिनिस्टर यहां उपस्दित है मैं उनसे विशेस आगर है कि हम इस दिशा में एक स्ट्रेबल मेकनिजम डेवलोप करें इस मेकनिजम से आगे चल कर, फिल्ड से लेकर मार्केट तक एक देश से दूसरे देश तक, एक नई सप्लाइचेन विख्षित हो यह हम सब की साजा जिम्मेदारी है साथियों, हाज इस मंच पर मैं मिलेट्स की एक और ताकत पर जोर देना चाहता हूँ मिलेट्स की यह ताकत है इसका क्लाइमेट रेजिलियन्स हो ना बहुत एड़वर्स क्लाइमेटिक कंडिशन में भी मिलेट्स का आसानी से उत्पादन हो जाता है इसकी पैदावर में अपेक्षा कृत पानी भी कम लगता है जिससे वाटर क्राइसिस वाली जगहों के लिए एक पसंदीदा फसल बन जाती है आप सब जानकार लोग जानते हैं कि मिलेट्स की बड़ी खुबी यह है कि इसे केमिकल के बिना भी प्राकृतिक तरीके से उगाया जा सकता है यानि मिलेट्स मानव और मिट्टी दोनों के स्वास्त को सुरक्षित रखने की गारंटी देता है साथियों जब हम फूर सिकूरिटी की बात करते हैं तो हम जानते हैं कि आज दुनिया दो तरह की चुनोतियों से जूज रही है एक तरफ ग्लोबल साउथ है जो अपने गरीबों की फूर सिकूरिटी को लेकर चिन्तित है दूसरी तरफ ग्लोबल नौर्थ का हिस्सा है जहां फूर हैबिट से जूड़ी बिमारियों एक बड़ी समस्या बनते जा रहे हैं यहां खराब पोर्षन एक बहुत बड़ाब चलेंज है यानि एक तरफ फूर्ड सिकूरिटी की समस्या तो दूसरी तरफ फूर्ड हैबिट्स की परिशानी दोनों ही जगहों पर इस बात को लेकर चिंता जताई जा रही है कि पैदावर के लिए भारी मात्रा में केमिकल इस्तेमाल हो रहा है लेकिन स्री अन ऐसी हर समस्या का भी समाधान देते हैं जादातर मिलेट्स को उगाना आसान होता है इस पर खर्च भी बहुत कम होता है और दूसरी फसों की दोलनाम है यह जल्दी त्यार भी हो जाता है इनमें पोशन तो जादा होता ही है साथ ही स्वाद में भी विशिष्ट होते हैं ग्लोबल फूड सिकूरिटी के लिए संगर्स कर रहे विश्वबैं स्री अन बहुत बड़ी सोगात की तरह है इसी तरह स्री अन से फूड हैविट्स की समस्या भी ठीक हो सकती है हाई फाइबर वाले इन फूट्स को शरीर और सहथ के लिए बहुत पायदे मन माना गया है इनसे लाइफटाइल रिलेटेड बिमारियों को रोकने में बड़ी मदद मिलती है यानि पर्सनल हेल्ट से लेकर ग्लोबल हेल्ट तक हमारी कई समस्याओं के हल में स्री अन्न से हम जुरूर रास्ता खोच सकते हैं साथियों मिलेट के छेत्र में काम करने के लिए हमारे सामने अभी अनंत संभावनाय मुझूद है आज भारत में नेशनल फूर बास्केट में स्री अन्न का योगदान केवल पांच शे प्रतिशत है भारत के वैज्यानिकों को क्रिशिक शेत्र के जानकराओं से मेरा आग्रह है कि हमें इसे बढ़ाने के लिए तेजी से काम करना होगा हमें हर साल के लिए एचिवेबल टार्गेट सेक्ट करने होगे देश ने फूर प्रोसेसिंग सेक्टर को बुष देने के लिए पी एलाइस किम भी शुरू की है इसका जादा से जादा लाफ मिलेट सेक्टर को मिले जादा से जादा कमपनियां मिलेट प्रोड़क्ट बनाने के लिए आ गया है इस दिशा को इस सपने को सिद्ध करना हमें सुनिस्षित करना होगा कई राज्यों ने अपने हाँ पीडियेश सिस्टिम में स्री अन्न को शामिल किया है दूसरे राज्यों में भी इस तरह के प्रयाश शुरू किये जा सकते हैं मिड्ड मिल में भी स्री अन्न को शामिल करके हम बच्चों को अच्छा पोशन दे सकते हैं खाने में नया स्वाद और विवित्ता जोड सकते हैं। मुझे विश्वास हैं इन सभी बिंदों उपर इस कॉन्फरेंस में विस्तार से चर्चा होगी और उन्हें इंप्लिमेंट करने का रूर में भी तयार किया जाएगा। हमारे अन्दाता के और हम सब के साजा प्रयासों से स्री अन्द भारत की और विश्व की सम्रुद्ध में नई चमक जोड़ेगा। इसी कामना के साथ आप सभी का मैं रुदय से बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ और हमारे दोनों देशों के राष्टाज्यक्षों ने समय निकाल करके हमें जो संदेश बेजा उन्दोनों का भी मैं रुदय से आभार वेक्त करता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद।